चार पांच फीचर्स जो है ना इसके अंदर अपडेट हुए हैं, जो कि भाई बहुत ही अच्छे खासे फीचर्स अपडेट हुए हैं। अब आपको यहाँ पे फ्लिप की मिल जाती है, फेंडर पे इंडिकेटर अब गए और यहाँ पे ओवरेंस पे आ गए हैं। हेलो दोस्तों, मैं नाम सुमित कटारिया। तो भाई आज है हमारे साथ all new Tata Tiago XM variant है सीएनजी के अंदर, और ये अपडेटेड मॉडल रहने वाला है 2024 का, क्योंकि भाई इसके अंदर काफ़ी अच्छे खासे फीचर्स आए हैं। पहले क्या था, xm वेरिएंट ना बिल्कुल बेस वेरिएंट जैसा था, एक म्यूजिक सिस्टम दे दिया that's it, कुछ नहीं मिला करता था। बट भाई ये जो वेरिएंट आया ना 2024 वेरिएंट, आपको काफ़ी अच्छे खासे फीचर्स के साथ में आया। भाई मैं कंफ्यूज हो गया था कि ये XT वेरिएंट है या फिर XM वेरिएंट है, बट ये XM वेरिएंट है। XM वेरिएंट के अंदर व्हील कवर्स भी नहीं आया करते थे, बट यहाँ पर आ गए। चार पांच फीचर्स जो है ना इसके अंदर अपडेट हुए हैं, जो कि भाई बहुत ही अच्छे खासे फीचर्स अपडेट हुए हैं। ऐसा नहीं है कि वे दिखाने वाले हैं या फिर ऐसी है, बिल्कुल प्रैक्टिकल फीचर्स अपडेट हुए हैं इस गाड़ी के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ भाई, ये सबसे पहले अपडेट आया इसके अंदर। अब आपको फ्लिप की मिल जाती है, तो आपको सेंटर लॉकिंग मिल जाती है। पहले आपको Manual सेंटर लॉकिंग मिला करती थी, बट अब आपको यहाँ पे फ्लिप की मिल जाती है फॉलो मी हेडलैम्प के साथ में, जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है। तो पहला अपडेट ये है। दूसरा अपडेट इस गाड़ी के अंदर ये आया है, यहाँ पर आपको व्हील कवर्स मिल जाते हैं ऑल न्यू, जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, और टाटा का लोगो भी यहाँ पे नया आया है, ठीक है, वो अभी आपको मैं दिखा दूंगा। मेजर अपडेट की अभी फ़िलहाल मैं बात कर रहा हूँ, तो आपको व्हील कवर्स भी मिल जाते हैं। थर्ड, फेंडर पे इंडिकेटर अब गए और यहाँ पे ओवरेंस पे आ गए हैं, तो भाई ये अपडेट इसके अंदर आया है। पियानो ब्लैक फिनिश में अब आपको ओवरेंस मिल जाते हैं, तो ये फोर्थ अपडेट है, तो भाई ये भी आपको मिल जाता है। और पहले एक चीज़ और मिला करती थी ओवरेंस में कि भाई हाथ से एडजस्ट करना पड़ता था, अब इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल ओवरेंस यहाँ पर आ गए हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया है। तो भाई ये चार पांच अपडेट आए हैं इस गाड़ी के अंदर। फ्लिप की आ गए हैं, व्हील कवर आ गए हैं, पियानो ब्लैक फिनिश में ओवरेंस आ गए हैं, फेंडर पे से इंडिकेटर गया वो ओवरेंस पे आ गया, इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल ओवरेंस आ गए हैं। तो भाई ये आए हैं इसके अंदर अपडेट। और भाई टाटा का लोगो भी न्यू आ गया है, जो कि ये है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है, ये आप देख सकते हैं। पीछे भी आ गया ये, जो कि भाई ये है। और भाई स्टीयरिंग व्हील पे भी अब इन्होंने ये अपडेट कर दिया है। तो XM वेरिएंट ना यार अब सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है, पहले भी था बट भाई अब तो बहुत ज़्यादा हो गया है। XT वेरिएंट तो भाई अब गया, XM वेरिएंट सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट अब ये रहने वाला है, ठीक है। अब जिस गाड़ी के प्राइस से स्टार्ट कर लेते हैं, तो भाई छः लाख नब्बे हज़ार रुपये की आपको जो एक्स शोरूम मिल जाती है ये गाड़ी। मैं हूँ फिलहाल Shree Vasu Tata motors Meerut के अंदर, तो बेस्ट प्राइस के लिए आप जो कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। डीलरशिप का नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बाकी स्क्रीन पे हाईलाइट हो रहा होगा, और आपको कार जल्दी भी और अपडेटेड कार भी यहाँ पे मिल जाएगी। तो भाई जल्दी से कॉन्टैक्ट कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर स्टॉक है, तो भाई आपको कार भी जल्दी अवेलेबल हो जाएगी। बाकी भाई फ्रंट लुक से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, बाकी यहाँ पे क्रोम फिनिशिंग दे रखी है, जो कि राइट लाइट से होकर लेफ्ट लाइट तक जा रही है। बाकी यहाँ आपको पियानो ब्लैक फिनिश में फ्रंट ग्रिल मिल जाती है, जो कि काफ़ी बढ़िया लुक दे रही है। टाटा का लोगो यहाँ पर आपको ऑल न्यू मिल जाता है।
नीचे आपको मैट ब्लैक के अंदर फ्रंट ग्रिल मिल जाती है जो कि काफ़ी बढ़िया लग रही है। तो लोअर पार्ट ग्रिल आपको मैट ब्लैक के अंदर दी गई है। फॉग लैम्प्स इस गाड़ी के अंदर नहीं आते, बट आप एक्सेस तौर पर लगवा सकते हैं। बाकी पियानो ब्लैक फिनिशिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे लुक दे रही है। टॉप मॉडल में यहाँ पे डी आर एस आती है। बाकी जो इस गाड़ी की डायमेंशंस की अगर मैं बात करूँ तो डायमेंशंस वाइज भी गाड़ी काफ़ी जो है बढ़िया दी गई है। 1677 एम एम की विड्थ और व्हील बेस चौबीस सौ एम एम का आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया व्हील बेस दिया गया है। एक हैचबैक के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। बाकी फ्रंट लुक की कहानी करते हैं ख़त्म, साइड लुक की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑल न्यू व्हील कवर्स मिल जाते हैं ऑल न्यू टाटा के लोगों के साथ में। सेक्शन की अगर मैं बात करूँ one seventy sixty five R fourteen का रहने वाला है। फेंडर पे इंडिकेटर यहाँ से गया, ओवरेंस पर अब आ गया, पियानो बैक फिनिश में आपको ओवरेंस मिल जाते हैं, electrical adjustable. A pillar body colour, B pillar body colour और सी पिलर भी आपको बॉडी कलर रहने वाला है। बाकी डोर हैंडल्स आपको मैट ब्लैक के अंदर ही मिलने वाले हैं, बट कोई बात नहीं, ये चीज़ सहन कर लेंगे। 168 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस है। बाकी साइड लुक भी ख़त्म हो गया। रियर की तरफ आते हैं तो यहाँ आपको भाई काफ़ी अच्छा खासा लुक मिल जाता है। आई सी एन जी की बैजिंग, टाटा को लोगो ऑल न्यू, टियागो की बैजिंग, दो पार्किंग सेंसर, सी एन जी की बैजिंग आपको यहाँ पे, रियर डिफॉगर वाइपर आपको नहीं मिलता। हाई रूफ टाइप लैम्प आपको मिल जाता है और दो अपने छोटे छोटे स्पॉइलर दिए गए हैं, ठीक है। सी एन जी की अपनी बैजिंग ये रहने वाली है और इस गाड़ी के अंदर जो सी एन जी टेक्नोलॉजी यूज़ करी है, मतलब ये जो वेरिएंट है ना अल्टीमेट वेरिएंट है। फीचर्स आपको ज़रूरत के सारे मिल रहे हैं, ठीक है। म्यूजिक सिस्टम का भी ऑप्शन दे रखा है और बूट स्पेस सीएनजी गाड़ी के अंदर भाई एक नंबर आपको यहाँ पे मिलता है। अभी मैं जो है आपको खोल के भी दिखा दूंगा। बाकी जो है इसके सीएनजी के नोजल के बारे में बात कर लेंगे कि वो कहाँ दिया गया है। अगर मैं यहाँ से इसे ओपन करूँ तो भाई ये, और बूट को भी कर देते हैं, ठीक है, बाद में फिर हमें दोबारा खोलना नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका आगे से खुलेगा। तो भाई ये आपको यहाँ पे सीएनजी का नोजल मिल जाता है। सीएनजी के टैंक की कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो 25 प्लस 35 लीटर का आपको दो सीएनजी के टैंक मिल जाते हैं, जो कि अभी आगे मैं दिखा दूंगा। 35 लीटर का आपको यहाँ पे पेट्रोल कैपेसिटी मिल जाती है। बाकी माइक्रो स्विच मिल जाता है, जिसके से भाई ये अगर ये खुला रह गया तो गाड़ी चलने नहीं वाली। मेरे साथ एक बार हुआ भी था, तो काफ़ी सेफ्टी फीचर अच्छा है ये। बाकी टेल लैम्प्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको हेलोजन टेल लैम्प्स मिलते हैं, एलईडी का कोई ऑप्शन नहीं है। इंडिकेटर आपको यहाँ रिवर्स लैम्प अपना यहाँ पे रहने वाला है। बूट स्पेस की अगर मैं बात करूँ तो भाई ये है कमाल, मतलब सीएनजी गाड़ी के अंदर आपको बूट स्पेस भी मिल रहा है। ये देख रहे हो आप, दो छोटे छोटे आपको सिलेंडर मिल जाते हैं यहाँ पे, 35 प्लस 25 लीटर के आपको यहाँ पे सिलेंडर मिल जाते हैं, जो कि ये रहने वाला है। तो कंबाइन होकर 60 लीटर बन जाएगा। और बाकी जो है 12 किलो जो है इसके अंदर सीएनजी कैपेसिटी रहने वाली है, और कहीं ना कहीं 7 से 8 किलो प्रेशर के हिसाब से जो है सीएनजी आ जाती है, जैसे कि आपको पता ही है। बाकी ऊपर ट्रिम दे रखी है, जिसकी वजह से आपको कोई भी पार्ट यहाँ पे एक्सपोज नहीं है। इसे करते हैं बंद। और एक चीज़ आपको और मैं दिखाता हूँ, स्पेयर व्हील। स्पेयर व्हील कहाँ मिलता है? वो मिलता है एक एसयूवी की तरह नीचे।
तो भाई एंटी क्लॉकवाइज आपको अंदर से घुमाना पड़ेगा और स्पेयर व्हील नीचे आ जाएगा। पंचर किट अब गाड़ियों के अंदर नहीं आती है। बाकी जो इस गाड़ी के रियर डोर के बारे में बात करें तो रियर डोर कुछ आपको ये मिलता है, डुअल टोन आपको ट्रिम मिल जाती है, स्पीकर ग्रिल। बाकी सीट की अगर मैं बात करूँ तो सीट काफ़ी अच्छी खासी दे रखी है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको नहीं मिलता, ना ही आर्मरेस्ट आपको मिलता है, ठीक है, बट कंफर्ट आपको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। लेग स्पेस काफ़ी अच्छा खासा, थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा खासा और हेड रूम भी काफ़ी अच्छा खासा दिया गया है। अब ये जो गाड़ी है ना चार जनों के लिए बेस्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं ना आपको कंफर्ट वाइज ये गाड़ी जो काफ़ी जो प्रैक्टिकल लगने वाली है, मतलब चार जने आराम से बैठ सकते हैं। कहने का मतलब ये है पाँच बार यूँ नहीं बैठ सकता क्योंकि भाई हम थोड़ा सा ज़्यादा दिया गया है। बाकी एक बॉडी स्पेस, एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको फ्रंट सीट में मिलते हैं, लैंप आपको एलईडी के अंदर दिया गया है। बाकी ग्रैब हैंडल आपको तीन मिलते हैं, डैश आपको नहीं मिलने वाला, माइक आपको यहाँ पे मिल जाता है। अब रियर सीट का ख़त्म करते हैं, थोड़ा सा जल्दी जल्दी वीडियो करनी पड़ी है मेरे को क्योंकि ये गाड़ी जाने वाली है। बाकी फ्रंट डोर के बारे में बात कर लेते हैं, उससे पहले की के बारे में बताता हूँ। की आपको मिलती है ये, जिसमें lock unlock follow me headlamp का बटन मिल जाता है। फ्लिप की आपको मिल जाती है जो कि भाई पहले नहीं आया करती थी। दूसरी की बेसिक की ही रहने वाली, पहले ऐसी बेसिक की आया करती थी। मैंने पहले वीडियो बनाई थी इसके ऊपर, तो मुझे पता है कि भाई इसके अंदर नहीं आया करती थी। चार पावर विंडो का डोज आपको मिल जाते हैं, आधे लिए बॉडी स्पेस, स्पीकर ग्रिल, चार स्पीकर आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे space, automatic headlights, automatic wipers नहीं आते। यहाँ पे आपको मैट ब्लैक की finishing, piano black finishing, height adjustable seat नहीं आती है भाई, इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं करनी चाहिए हमें। ओवरएंस आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल यहाँ पे रहने वाले हैं। स्टेयरिंग की मैं बात करूँ, एज यूजुअल टिल्ट ही मिलेगा, टिल्ट मिल रहा है, टेलीस्कोपिक आपको वैसे भी नहीं मिलने वाला। बाकी इस गाड़ी के क्लस्टर की अगर हम बात करें तो भाई की लगाते हैं पहले, तो फुली डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर। आरपीएम मीटर यहाँ, बीच में एमआईडी, यहाँ पे सीएनजी गेज, यहाँ पे फ्यूल गेज, सब कुछ आप इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। डिस्टेंस टू एम्प्टी सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल मोड के अंदर दिखाएगा, सीएनजी मोड के अंदर नहीं। अगर मैं इसे ऑफ करता हूँ सीएनजी को यहाँ से तो आप देखिएगा तो ये आगे डिस्टेंस टू एम्प्टी जो कि पेट्रोल का दिखा रहा है, सीएनजी के अंदर नहीं दिखाता। बाकी ये गाड़ी सीएनजी पे डायरेक्टली स्टार्ट हो जाती है। यहाँ अगर मैं बात करूँ तो भाई हार्मन का सिस्टम मिलता है 3.5 इंच का, जो कि चार स्पीकर के साथ में आता है। Piano black finishing, matte black की फिनिशिंग, क्रोम ट्रीटमेंट। यहाँ पे एसी मिलता है क्रोम ट्रीटमेंट के साथ में, बाकी यूएसबी पोर्ट और अपना 12 वाट का आउटपुट। स्पेस आपको मिलती है 5 स्पीड गियर बॉक्स, दो कप होल्डर की स्पेस, यहाँ पे स्पेस और यहाँ भी आपको स्पेस मिलती है। फ्रंट सीट की अगर मैं बात करूँ, काफ़ी अच्छी खासी कंफर्टेबल सीट आपको दी गई है। बाकी ग्लव बॉक्स आपको काफ़ी अच्छा खासा मिलता है और यहाँ पे हाथी बना हुआ है, अगर आप देखोगे ना गौर से तो भाई ये देखो, तो यही भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी जो कोटा सेवेंटी मेयर की बात करें आपको नहीं मिलता। I R A आपको डे नाइट मिल रहा है भाई, ये भी बढ़िया चीज़ है, मतलब मिलता नहीं है ये। सी एन जी का सेकंड बेस वेरिएंट है भाई, बढ़िया है। बाकी डैश आपको जो है टिकट होल्डर मिलता है, कोई वेंटिलेटर का ऑप्शन नहीं है। माइक आपको मिलता है, कोई भी आपको इंफोटेनमेंट कंट्रोल्स आपको नहीं मिलने वाले। तो भाई ये तो बात रही ऑल ओवर इस गाड़ी के इंटीरियर के बारे में, एक्सटीरियर के बारे में, अगर डैशबोर्ड के बारे में बात करूँ तो डुअल टोन आपको डैशबोर्ड मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा दिया गया है। अब जो सीधा इस गाड़ी की वारंटी के बारे में बात कर लेता हूँ तो भाई तीन साल एक लाख किलोमीटर की वारंटी ऑफर करती है टाटा मोटर्स गाड़ी के साथ में। बाकी जो है सेफ्टी फीचर की अगर मैं बात करूँ, A B S, E B D, dual airbags, C S control जैसे फीचर्स आपको स्टैंडर्ड मिलते हैं बेस वेरिएंट से। बाकी फोर स्टार रेटिंग का स्कोर भी क्या इस गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप में, तो काफ़ी अच्छी खासी गाड़ी सेफ भी है। तो भाई ये तो सारी कहानी होती है ख़त्म अपडेट की, फीचर्स की। अब जो है इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। इस गाड़ी के अंदर ना ऑटोमेटिक भी आने वाला, तो उसके ऊपर भी वीडियो आएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यार आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, सबसे पहले टाटा की गाड़ियों के अपडेट लेके मैं आता हूँ और भैया आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, बहुत बुरा लगता है। हमारा चैनल ग्रो नहीं हो रहा है इतना, बट फिर भी यार सब्सक्राइब कर दो, दिल से बुरा लगता है, वो वाला दिल से बुरा नहीं लगता, मतलब भाई का डायलॉग मार दिया। आप जो इस गाड़ी के इंजन के बारे में बात कर लेते हैं, तो इंजन आपको ये मिलता है सीएनजी के अंदर 72 bhp power produce करता है, 95 Nm का टॉर्क। माइलेज की मैं बात करूं तो 25 प्लस का जो आपको यहाँ पे माइलेज मिल जाएगा सीएनजी के अंदर। और अगर मैं पेट्रोल की मैं बात करूं तो यहाँ पे कंपनी क्लेम करती है 86 PS की पावर और 115 Nm का टॉर्क। माइलेज वहाँ पे 12 से 13 सिटी के अंदर, हाईवे आपको जो 19 से 20 आराम से मिल जाएगा। बाकी सीएनजी या फिर पेट्रोल हो, कुछ भी हो, डिपेंड करता है आपकी ड्राइविंग स्टाइल पे, आप ज़्यादा कम कैसे भी निकाल सकते हैं। टाटा का लोगो यहाँ भी न्यू आ गया क्योंकि ये थोड़ा थ्री डी इफेक्ट के अंदर आ गया है। बाकी सब कुछ यहाँ पे ये फिटिंग दे रखी है। ऊपर आपको इंसुलेशन मिल जाती है, जिसके से आपको कैबिनेट्स काफ़ी कम आने वाली है। सिंगल ईसी यूज़ करा गया इस गाड़ी के अंदर, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली जर्क के अंदर। बाकी B S six phase two अंदर रेडी है ये इंजन। तो ये थी आपकी all new Tata Tiago XM updated CNG model. Comment section जरूर बताना कि आपको ये गाड़ी कैसे लगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।